Hello everyone, this is William Pollitt और एक वार आप सब को मैं स्वागत करता हूं सब को जे मसी की, Praise the Lord आज हम कुछ डिमांड पर ये गीत को हम गीटार पर सीख रहे हैं जो बहुत ही पुराना है, जो मैं बहुत ही छोटा था उस समय इस गीत को सीखा था और उस समय ना कोई गीटार, कोई म्यूजिक नहीं, लेकिन गीत को सीखा था और वो है भजन संगेता 23, यहोवा मेरा चरवा है, मुझे कुछ घटी ना हो ली हम उस पत को जानते हैं और इसलिए किसी ने कंपोस किया बहुत पहले, बहुत पुराना गीत है यहोवा चरवा है मेरा, कोई घटी मुझे नहीं है तो किसी ने हमसे कहा है कि आप इसको बहुत धीरे से प्ले करिए ताकि हमें भी मदद मिल जाए और थोड़ा सा जानकारी मिल जाए किस प्रकार से आप प्ले कर गए तो आज इस गिर्ग के उपर हम थोड़ा ध्यान करेंगे और एक छोटा सा समय बिता करके इसको सीखने के पोश्चिस करेंगे और हम इस प्रकार से उसको बजाए करेंगे करेंगे कि यही चीज़ था और मैं इसको धीरे से बजा करके बताना चाहता हूं ताकि हमारे जो भाई बेन जो लर्णर से आप उसको बहुती आसानी से बजा सके या समझ सकें कि हम किस प्रकार से इसको बजा रहे हैं मैं इसको जी में जर से लिया हुआ हूँ जी में जर से प्ली कर रहा हूं लेकिन उसके बीच में कुछ-कुछ बॉट्स को मैं लीड के साथ लेके जाता हूं जी का तो रिलेशन आपको मालू है फैंटी और दी लेकिन उसके अलावा भी पी माइनर और एक ए माइनर हम इस अनुजन लिए कि वे पीफ नमबर सेकन स्ट्रीन जो है फिप नमपर-फ्रेह सेकंड स्ट्रीन को मैं ड करता हूं कि जब मैं इसको हीट करता हूं तो यह सिर्फ 2nd string को भी हीट नहीं कर रहा हूं मैं एसा हीट करता हूं कि 2nd and 1st string दोनों एक साथ हसाथ बच जाता है कि मैं वहाई ट्यूनिग अच्छा से होने के कारण से आपको पतना नहीं चाब रहा है एपना स्तों से डिगनर्स को पेएऊं जो गिटार के जो हमारे उस्ताइद लोग है जो अच्छा से पहले से बजाती भार है वो जो गारू पकल लेंगे एक स्ट्रिंग ने हिमें दो इस ठीग को बजारहूँ एक सब निया करता हूं अच्छा से चिनिंग होने के कारण से पता नहीं चल रहा हूं लेकिन यह दो स्ट्रिंग को गर मार रहा हूं देखें यहां हीट करते हैं मैं ड्रैग करके यहां चलाता हूं जी वही सेकेंड स् ट्रींग को ऐसा हीट करता हूं ऐसा करता हूं ऐसा करते हीई इसक्स सेब्वन एट नंबर पर आता हूं देखें त्री मैनर को पकड़ता हूं देखें A मैनर को पकड़ता A मैनर G और एक बाद E मैनर E मैनर D D मैनर G तो यह है बैस उसी चीज़ को हमको continue करते जाना है यह वा चरवा मेरा कोई घटी मुझे नहीं है उसको मैं इस तरह से बजा करके उहीं पर खतम कर रहाँ अब इस ट्रेंजा अलग है जो पद हम गाने वाले और अलग है लेकिन जो शुरुआत का जो पार्ट है इस तरह से फिट नंबर से आप जाएंगे को लिए लर्ड डरुट न얼। हुएं इसको ही तो यहां जरोड करूंगा लेकिन यहां पर उखेगा नहीं हिट मानते हमको यहां अहां अहीं कहां पर आना है य Bundesregierung अर् combative practice what everybody 67 8 नमबर जाना है हीं में आना है जाना है उसे समें उट आना नहीं है देखिए तो उसका अलग प्रकार का एक साउंड आ रहा है अब यहां से भी डारेट बया सकते हैं कि नहीं हो खराव हिनी कि फोड़ा सावर क्लिए मैं उ ठाल के यो प्रहूं कारी किलिए फोर तो जाएगा कियोकि नोट यहां से सुरू होता है जीस है जिसी खिवहां क्लाम मेलोडी करने के समक्स के जीस्ता है यां धो यह सुन लीजेड और देख लीजेड का यह साय गया कि मैंन दे एगा हो बाजने हैं आब का इंड प्रोकाइब अब्रोच जनी बाजाएंग को दियां फ्सक्रीजए एंड पर श्कित पर यापड़ लुण से बनाव स्बागब से भी आपड़ फे व्सक्रीजए एंड भी श्कित स्टीए 1st string और 2nd string को में यूज़ कर रहा हूं 7th nummer fret for 1st string 8th nummer fret for 1st string उसके बार 2nd string और फिर 1st string आजा रहा हूं देके और 1st string और 1st string C D करेंगे तो समय मैं क्या करता हूं भी माइनर को पकड़ता हूं सुन लिए कि देनर को क्या है। पक। वसुद करता हूं कि देनर क्या हूं दौन सुन स्पार्ट पर एक बार ध्यांदी जीरा करेंगे 해 कि ये लुड़ inventory लुटती हैं थोड़ा से हम समय गुजारेंगे, थोड़ा सा ध्यान देंगे, इतना भी ज्यादा कठी नहीं होना चाहिए, खास्तों से मेरे जो लर्नर्स भाई बैन हैं, मैं आसर करता हूँ, आज के वीडियो में कुछ ना कुछ आपको मिला है, खास्तों से जो डिमांड किये हैं, आपके जूल करके सीखें और परमेश्वर की महिमा करें, परमेश्वर हम सब को बहुत ऐसे आशीस दे, तैंक यू बेरी मुच